हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक्स के बारे में बात करेंगे जिनमें कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स निकल के आ रही है, जो कि कल के मार्केट सिनेरियो के लिए भी आपके लिए काफ़ी हद तक हेल्प कर सकती है। तो एक एक करके स्टॉक्स के बारे में बात करने वाले हैं। वीडियो अगर यूजफुल लगे तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे Adani Wilmar के बारे में। आज अगर आप देखोगे एक बारी फिर से Adani Wilmar में पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगा और जो शेयर की क्लोजिंग है वो सात सौ एक रुपये से ऊपर की तरफ आपको देखने को मिली। यानी कि अगर आप देखो छह सौ नब्बे पर ओपन हुआ था, सात सौ एक के आसपास आपको जो हायर बनाते हुए नजर आया, अपर सर्किट लग गया। और फिर अगर आप देखोगे लोअर साइड पे छः सौ पिचासी, यानी कि आज आपके पास पूरा मौका था इसमें एग्जिट और एंट्री करने का। तो बहुत सारे लोग यहाँ पे बोल रहे हैं कि इसमें प्रॉफिट बुकिंग कर लेनी चाहिए या फिर नहीं। मैं आपको कुछ न्यूज़ दिखाता हूँ जिससे आपको और ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी। यहाँ पे आप देखो, how Adani Wilmar became the India second largest FMCG firm. आप देखोगे Adani Wilmar को इतना ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है इंडस्ट्री में, लेकिन अगर आप देखोगे तो सेकंड लार्जेस्ट एफएमसीजी फर्म बन चुकी है। डेफिनेटली बहुत सारे मार्केट में जो प्लेयर्स हैं जो काफ़ी टाइम से मार्केट में हैं वो भी अचीवमेंट नहीं कर पाए हैं। तो डेफिनेटली कंपनी बहुत ज़्यादा अच्छी है, कंपनी का जो डाइवर्सिफिकेशन है वो भी बहुत ज़्यादा है, जिस वजह से अगर आप यहाँ पे देखो तो लिस्टिंग जब हुई थी स्टॉक की तब आपको यहाँ पे डाउन साइड मूवमेंट देखने को मिला था, लेकिन तब से अगर किसी ने होल्ड कर लिया होगा अभी तक उसको बहुत ही तगड़े रिटर्न्स जो है वो मिल गए होंगे। अब मेजर अपडेट जो निकल के आ रही है वो मैं आपको बताता हूँ। इनकी यहाँ पे आपको जो मीटिंग है वो देखने को मिलने वाली है और इस मीटिंग में आपको बहुत बड़े-बड़े डिसीजंस लेने को देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पे अगर आप देखो आज के दिन इनकी जो कॉन्फ्रेंस हुई होगी वो निको एएम के साथ आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है, होस्टेड बाय सीएलएसए, और बाईस से तेईस तक आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा जो एनालिस्ट के साथ मुंद्रा प्लांट है वो आपको देखने को मिलेगा। तो डेफिनेटली अभी थोड़ा सा आप होल्ड कर सकते हो, मेरे अकॉर्डिंग इसके डिसीजंस आ जाए उसके बाद और ज़्यादा क्लैरिटी आपको मिलेगी। लॉन्ग टर्म के लिए अगर आपने इसको रखा है तो डेफिनेटली आप इसको होल्ड करो, बहुत तगड़े रिटर्न्स इसमें आपको मिल सकते हैं और कंपनी यहाँ से बहुत अच्छा खासा परफॉर्म कर सकती है। अब हम बात करते हैं Suzlon एनर्जी के बारे में। Suzlon में आज भारी गिरावट आपको देखने को मिली, करीबन पाँच परसेंट के आसपास यहाँ पे आपको जो गिरावट है वो देखने को मिली। लेकिन फिर भी अगर आप देखोगे तो लोअर सर्किट नहीं लगा, क्योंकि इसमें अभी लिमिट लोअर और अपर सर्किट की ज़्यादा की है। यहाँ पे आप देखो दस रुपये पैंतालीस पैसे की क्लोजिंग है, ग्यारह रुपये पंद्रह पर ओपन हुआ था, ग्यारह रुपये पैंसठ पैसे का हाई भी बनाया था और दस रुपये चालीस पैसे का इसने लो भी बनाया। तो यहाँ पे आज बहुत ही ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है। कुछ ऐसा सिनेरियो यहाँ पे हुआ है जो कि होने के बाद भी आपको इसमें लोअर सर्किट लगने जैसे सिनेरियो बन गए, जो कि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे आपको चौंकाने वाला है, क्योंकि आज इसमें खरीदारी बहुत हुई। मैं तो आपको केवल यहाँ पे तीन ही डील्स दिखा रहा हूँ, बहुत सारी खरीदारी हुई है, अच्छा खासा वॉल्यूम आया है।
टॉप फोर की लिस्ट में भी आपको यहाँ पे जो Suzlon है वो देखने को मिल रहा है। तो ये एक अच्छी चीज़ है जिसकी वजह से अगर आप देखोगे तो सिनेरियो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव बना था, लेकिन फिर भी अगर आप देखो तो जिस अकॉर्डिंग मार्केट में गिरावट है उससे यहाँ पे इसमें भी गिरावट आई। कुछ अपडेट्स हैं। India's first portable solar rooftop system unveiled in the Gandhinagar, यानी कि अगर आप देखोगे इंडिया का पहला पोर्टेबल सोलर रूफटॉप जो सिस्टम है वो आपको गांधीनगर यानी कि गुजरात में देखने को मिला है, जिसकी वजह से आपको पता चल रहा है कि किस अकॉर्डिंग जो सोलर एनर्जी है या फिर सोलर पे डिपेंडेंट होता जा रहा है और यहाँ से ये जो कंपनी है वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर सकती है। तो ये एक बड़ी अपडेट थी। अब यहाँ से आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, डेफिनेटली अगर आप रिस्क और रिवॉर्ड रेशियो को कम रखना चाहते हैं तो आपको डेफिनेटली एग्जिट कर देना चाहिए, क्योंकि इसमें आपको रिस्क तो देखने को मिलेगी ही मिलेगी। लेकिन अगर आपको risk and reward ratio higher side पे रखना है तो डेफिनेटली आप इसमें बने रहो। और मैं आपको कभी भी ये सलाह नहीं दूंगा कि किसी भी स्टॉक में पंद्रह दिन के लिए, एक महीने के लिए, दो महीने के लिए एंट्री करो। आपको मैं हमेशा यही बोलूँगा कि एटलीस्ट कम से कम टाइम जो है वो एक साल का तो बना के ही चलो, तभी कंपनी का परफॉर्मेंस आपको समझ में आ पाएगा, तभी कंपनी के बारे में आपको चीज़ें पता लग पाएगी। ऐसा नहीं है कि किसी स्टॉक ने दस दिन में अच्छे रिटर्न्स दे दिए तो वो कंपनी बहुत अच्छी होगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। तो मैं ऐसे आपको यही बोलूँगा, अगर लॉन्ग टर्म के लिए टिकना चाहते हो तो आप बने रह सकते हो, उतना ही अमाउंट इसमें लगाएं जितना रिस्क आप अफोर्ड कर सकते हो, क्योंकि थोड़ा सा सिनेरियो आपको रिस्की तो लगता ही है। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं trident लिमिटेड के बारे में। trident में भी सारे स्टॉक की तरह आज आपको गिरावट देखने को मिली है। जैसे कि तीन बजे के बाद सारे स्टॉक में बड़ी गिरावट आई है, इसमें भी आपको देखने को मिली करीबन साढ़े तीन परसेंट के आसपास की गिरावट trident लिमिटेड में आपको देखने को मिली है। तिरपन रुपये के आसपास शेयर आ गया है, सत्तर रुपये से ऊपर ट्रेड कर रहा था। अब ये धीरे धीरे करके आपको जो तिरपन रुपये के लेवल हैं वहाँ तक आते हुए नजर आए। अब ऐसा क्यों हुआ है वो मैं आपको बताऊं तो डेफिनेटली एफ I I यहाँ से अपना पैसा निकाल रहे हैं और यूएस मार्केट में इन्वेस्ट कर रहे हैं। उसके पीछे का रीज़न भी मैं बहुत सारी वीडियोस में बता चुका हूं कि जो यूएस फेडरल बैंक है उसने अपनी रेट है जो एक बारी ऑलरेडी बढ़ाई हुई है, इस बारी और प्लानिंग कर रही है फिर से बढ़ाने का, जिसकी वजह से जो एफ I I's हैं उनको यहाँ पे जो फॉरेन मार्केट है, यूएस मार्केट है, वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखाई दे रहा है in comparison to Indian market. That's why यहाँ पे आपको एफ I S का जो इनफ्लो है वो देखने को नहीं मिल रहा है, आउटफ्लो देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ऑलरेडी जो trident है वो आपको स्टेज फोर में देखने को मिल रहा है एएसएम की वजह से, तो आपको यहाँ पे इस वजह से थोड़ी सी जो उतार और चढ़ाव है वो कम है, यानी कि यहाँ से अगर ये एएसएम लिस्ट से बाहर हो जाए तो डेफिनेटली चांसेस इसमें थोड़े से बने कि स्टॉक फिर से अपसाइड मूवमेंट दिखाते हुए नजर आए। और इसके लिए ऑलरेडी एक अच्छी न्यूज़ आपको मैं बता ही चुका हूँ।
जो 61 कंपनीज थी उसमें अगर आप देखोगे तो trident का नाम भी निकल के आया था पीएलआई स्कीम के अंडर। तो यहाँ से एक ये एक बहुत अच्छी न्यूज़ थी। सेकंड अपडेट निकल के आ रही है कि जो श्रीलंका में आपको इकोनॉमिक क्राइसिस देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से उनकी जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी वो बिल्कुल ठप हो गई है। यानी कि अब इंडियन स्कोप थोड़ा सा और इंक्रीज हो गया है टेक्सटाइल का, जिसकी वजह से ये एक पॉजिटिव माहौल क्रिएट कर सकता है। तीसरी अपडेट अगर मैं आपको यहाँ पे बताऊं, removal of import duty on cotton to push the textile export to 60 billion dollar in financial year 2023। यानी कि अगर आप देखोगे तो कॉटन पर आपको इंपोर्ट ड्यूटी हटते हुए नजर आने वाली है, जिसकी वजह से अगर आप देखो जो टेक्सटाइल का एक्सपोर्ट है वो बहुत हद तक बढ़ने वाला है। तो जिसकी वजह से अगर आप देखोगे तो जो टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज है वो बूम कर सकती है और यहाँ से अगर आप देखो तो बहुत ज़्यादा भयंकर उछाल आ सकता है जब भी मार्केट नॉर्मल होता है तब। तो ये तो बात होगी trident के बारे में। मैंने आपको हमेशा ही बताया आंख बंद करके लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर लो, ये आपको बहुत ज़्यादा तगड़े रिटर्न्स बना के दे सकता है। अपने लास्ट स्टॉक के बारे में बात कर लेते हैं जो कि निकल के आता है ITC लिमिटेड। 4% की गिरावट हो गई आज इसमें, यानी कि आप देख पा रहे हो कितने अच्छे अच्छे स्टॉक, उनमें इतनी बड़ी बड़ी गिरावट। तो आप यहाँ पे डेफिनेटली देख पा रहे होगे कि किसी पर्टिकुलर कंपनी का डिफ़ॉल्ट नहीं है, ओवरऑल मार्केट ही सही नहीं है, इस वजह से ये देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे अगर आप देखो बहुत सारे रीजंस निकल के आए हैं जिसकी वजह से ITC बढ़ सकता है, लेकिन मैं आपको कुछ मेन रीज़न आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहला रीज़न जो निकल के आता है कि जो सिगरेट स्टॉक्स हैं, अगर फॉरेन कंट्रीज़ में भी देखोगे तो वहाँ पे आपको एक रैली देखने को मिल रही है, तो यहाँ से चांसेस हैं कि ITC में भी आपको देखने को मिल सकती है। सेकंड रीज़न निकल के आता है कि जो होटल है वो यहाँ से रिवाइव कर सकता है, यानी कि अगर आप देखोगे तो कोविड की वजह से जो होटल सेक्टर था वो बिल्कुल ध्वस्त हो गया था। अब यहाँ से रिवाइवल होगा तो डेफिनेटली एक बिजनेस में ग्रोथ दिखेगी, रेवेन्यू इंक्रीज होगा। ऐसे बहुत सारे रीज़न हैं इस रिपोर्ट में, लेकिन मैंने आपको केवल मेन मेन रीज़न बता दिए हैं। तो मेरे ख्याल से ITC जिसके पास भी है वो होल्ड कर ले। ITC का एक अच्छा फेज स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पे आपको Q4 के रिजल्ट आएंगे तो और ज़्यादा पता चल जाएगा। तो मैंने छोटी सी वीडियो में आपको ट्राई किया है सारी इन्फॉर्मेशन देने का। वीडियो का यूजफुल लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।